मंदिर के ऊपर जो झंडा लगा हुआ है, एक साइड हरा कलर का झंडा लगा हुआ है और एक साइड भगवा कलर का झंडा लगा है। इससे आपको सीधा संकेत यह मिलता है कि हिंदू और मुस्लिम भाईचारा का यहाँ पे संदेश दिया जाता है। यहाँ पे हिंदू भाई और मुस्लिम भाई दोनों आदमी आकर यहाँ पे पूजा करते हैं। ये
घसवा लोग घास काटे जाला।
अच्छा।
तो वो कहियल हे बाबा हमनी के घास मिली तो घसिए लोग चढ़ावेला।
यह यह मंदिर भैया कब का बना हुआ है?
ये मंदिर हमका जन्म के पहिले के बना।
आपके जन्म का पहले का बना हुआ। जो मुस्लिम समुदाय के लोग होते हैं यहाँ पे आके नमाज भी पढ़ते हैं।
हाँ, नमाज बराबर होते हैं।
नमाज भी पढ़ते हैं। नमस्कार, मैं नितेश, आप देख रहे हैं Lok Takat. तो अभी हम पहुंच चुके हैं गोपालगंज जिला के पिठौरी गांव में। तो आज हम एक मंदिर के पास पहुंचे हैं, ये अब्दुल बाबा का मंदिर है। तो आपने मंदिर तो बहुत सारा देखा होगा, लेकिन इसी मंदिर को हम क्यों दिखाने आए हैं, आखिर इस मंदिर में मंदिर में क्या खासियत है? तो आपने देख सकते हैं, कैमरामैन साहब आप फोकस करके दिखाइए कि मंदिर के ऊपर जो झंडा लगा हुआ है, एक साइड हरा कलर का झंडा लगा हुआ है और एक साइड भगवा कलर का झंडा लगा है। इससे आपको सीधा संकेत यह मिलता है कि हिंदू और मुस्लिम का मुस्लिम के भाईचारा का यहाँ पे संदेश दिया जाता है। यहाँ पे हिंदू भाई और मुस्लिम भाई दोनों आदमी आकर यहाँ पे पूजा करते हैं। ये अब्दुल बाबा का मंदिर है और यहाँ पे हिंदू और मुस्लिम का जो भाईचारा है, इससे यह संदेश आता है। और इस मंदिर में बहुत दूर दूर से लोग आते हैं पूजा करने के लिए। और यहाँ के लोगों के द्वारा बताया जा रहा है कि जो भी ये बाबा से मन्नत मांगा जाता है, जो भी यहाँ पे दुआएं मांगी जाती है, वो जल्द ही पूर्ण हो जाता है। और पूर्ण होने के बाद पूर्ण होने के बाद काफ़ी यहाँ के लोग इस बाबा को प्रशंसा बता रहे हैं, प्रशंसा कर रहे हैं। और आप दिखा सकते हैं ऊपर में फिर से एक बार कि एक साइड ग्रीन कलर का झंडा लगा हुआ है और एक साइड भगवा कलर का झंडा लगा हुआ है। इससे काफ़ी भाईचारा का संदेश मिल रहा है और संकेत मिल रहा है। आप इधर दिखा सकते हैं मंदिर में कि यहाँ पे बाबा का किस तरह पूजा हुआ है, फूल भी चढ़ा है और ये सब पूजा भी हुआ है अच्छा से। यहाँ पे कुछ स्थानीय लोगों से भी बातचीत करेंगे कि ये बाबा का मंदिर कब से बना हुआ है और यहाँ की क्या क्या खासियत है। तो आइए हम कुछ यहाँ के ग्रामीण लोगों से भी बातचीत करेंगे। तो हम यहाँ के कुछ ग्रामीण लोग हैं, उनसे बात करेंगे कि यह यह मंदिर भैया कब का बना हुआ है?
ये मंदिर हमका जन्म के पहिले के बना।
आपके जन्म का पहले का बना हुआ है। आखिर इस मंदिर में क्या खासियत है कि यहाँ पे दोनों हिंदू और मुस्लिम का दोनों का झंडा दिखाई दे रहा है? इससे तो हिंदू और मुस्लिम का भाईचारे का प्रतीक है, लेकिन आखिर ऐसा क्यों है?
ऐसे पहले से है, जैसे हाँ पहले ही से है।
पहले से ही है। किसी किसी को दिक्कत नहीं होता है किसी भी समुदाय का?
हमको होश से पहले से नहीं नहीं कोई के दिक्कत नहीं है।
अच्छा
ये मुस्लिम भी पूजते हैं हिंदू भी पूजते हैं।
अच्छा।
हाँ।
और इसको मंदिर को कौन बनवाया था, कुछ जानकारी है आपको?
ये पहले के लोग पुरनिया लोग बनवाए हैं हम।
पुरानिया लोग बनवाए हैं।
हाँ पहले के यहाँ
इस मंदिर के बारे में बताया जा रहा है कि जो भी मन्नत मांगा जाता है यहाँ पे पूर्ण हो जाता है।
हाँ हाँ मिलता है।
और यहाँ पे काफी दूर दूर से लोग आते हैं पूजा करने।
हाँ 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 दूर दूर से आते हैं।
और भी कुछ इस मंदिर के बारे में खासियत बताइएगा।
बस यही जानते हैं हम।
अच्छा।
इतना ही।
जो जानते हैं बता दिए।
किसी को इससे आपत्ति नहीं है, कोई भी आए।
नहीं नहीं कोई भी आए कोई भी जाए।
ऐसा तो बहुत कम देखने को मिलता है मंदिर।
अब जहाँ देखिए
आप ऐसा कहीं देखे हैं जहाँ पे हिंदू और मुस्लिम दोनों समुदाय के लोग एक मंदिर में पूजा करते हो?
नहीं नहीं। नहीं इधर कहीं नहीं है मगर यही मंदिर है।
एक सिंगल ऐसा मंदिर है।
हाँ ये एक एक यही है यहाँ पे। ऐसा दूसरा जगह पे नहीं देखे हैं हम लेकिन यहाँ ये मंदिर है।
अच्छा,
मुस्लिम हिंदू दोनों पूजता है।
चलिए तो यहाँ के दे आप सुने भैया को कि यहाँ पे बोल रहे हैं कि काफ़ी दूर दूर से लोग आते हैं पूजा करने के लिए और इन्होंने भी बताया कि सिर्फ हम सिंगल ऐसा मंदिर देखे हैं जहाँ पे हिंदू भाई और मुस्लिम भाई दोनों समुदाय के लोग आके एक ही मंदिर में पूजा करते हैं, लेकिन किसी को किसी भी प्रकार की आपत्ति नहीं होती है और यहाँ पे जो भी मन्नत मांगी जाती है, जो भी दुआएं मांगी जाती है वो पूर्ण हो जाता है। अब्दुल बाबा का जो ये मंदिर है यहाँ पे दोनों समुदाय के लोग आते हैं और काफ़ी यहाँ पे अच्छा लगता है क्योंकि दोनों समुदाय में काफ़ी भाईचारा दिखता है। तो आप कैमरामैन साहब इधर आके दिखा सकते हैं मंदिर में कि काफ़ी ये कम जगह में, छोटा जगह में ही इस मंदिर को बनाया गया है और यहाँ पे बहुत दूर दूर से लोग आते हैं पूजा करने के लिए और दोनों समुदाय के लोग आते हैं और इससे जो भी है जातिवाद इससे दूर होता है और यह काफ़ी भाईचारा का संकेत इससे साबित होता है। एक बाबा हैं और उनसे भी बातचीत करना चाहेंगे इस मंदिर के विषय में। बाबा, ये मंदिर के बारे में कुछ अ, खासियत बताएं कि जब बहुत दूर दूर से लोग आवेला पूजा करे। आ ई पहला ऐसा मंदिर बा एजा ये जिला में कि हिंदू आ मुस्लिम दोनों समुदाय के लोग आवेला पूजा करे।
हम्म।
ऐसा रूड़ा कहीं देखले बानी मंदिर एकरा पहले?
ना।
ई कब के मंदिर बनल बा?
अब मंदिर तो हमनी के होश में बनला लेकिन पहिले मंदिर ना रहे।
अच्छा, मंदिर ना रहे पहले।
ना एइजा एक जना चमनी मालिक रहले एथी पंजाबी रहले शायद।
अच्छा, हाँ हाँ
तो उहे चमनी से उनकर संतान ना रहे।
हाँ
उहे कहले कि हे बाबा हमरा संतान हो जाई तो हम मंदिर बनवाए।
हाँ। एजा कुछ लोग के अ, द्वारा बतावल गइल है कि कोनो भी ए, रास्ता से कोई भी आदमी कहीं से गुजरत होखे आ अब्दुल बाबा के नाम ले ली तो कोनो भी प्रकार के दिक्कत ना होला।
हाँ हाँ बा हाँ हाँ सही बात।
सही बात है? ऐसा तो काफी खुशी मिलल है ऐसे कि जातिवाद ऐसे दूर होता, भाईचारा के बहुत अच्छा सं- संकेत मिलता।
एइजा हिंदू मुस्लिम सभे पूजा करेला जेकरा जवन बुझाला मुर्गा गांजा दारू सब कुछ चढ़ेला।
अच्छा,
घसवा लोग घास काटे जाला तो वो कहियल हे बाबा हमनी के घास मिली तो घसियो लोग चढ़ावेला।
अच्छा अच्छा, ई एजा के लोग घास गरे जाला तो बाबा से कह के जाला घास हमरा बढ़िया मिल जाई तो बाबा के लिए आके घासो चढ़ावाला लोग।
हाँ। हम्म।
वाह,
मछली ले लो वो चढ़ा दी।
मछरियो लोग बाबा के चढ़ावेला।
हम्म।
आ, ऐ- ऐसा कोनो दिक्कत ना होला?
ना कोनो दिक्कत नहीं है।
अच्छा, तो चलिए हम एक और बाबा से जान अ, जानने का प्रयास करेंगे कि बाबा ये मंदिर के बारे में और कुछ रउरा जानत हो की तो बताएं खासियत।
हमनी के संगही के आदमी हनी सन।
अच्छा, संग ही के आदमी हैं।
हाँ पहले एइजा मंदिर ना रहे।
हाँ
ई सही रास्ता है तो और पक्का भइल बा पूरा कच्चा रास्ता रहे तो एगो झूर रहे हनु तो बाबा के के अथी में समयनी संदेश दहनी तो वो आदमी कहल कि ये अब्दुल बाबा के स्थान बने के चाही वो आदमी कहल तो यही पर वैसे यहाँ झूरिए पर लोग पूजा करे।
हाँ। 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 पहले झूर पर पूजा होखे।
हाँ ओकरा बाद एगो छोटे बड़े पेशी बनावल लोग।
अच्छा चबूतरा।
चौतरा ओहि पर लोग पूजा करे लगल दुनू आदमी पूजा करे लगल हिंदू मुसलमान दुनू।
ऐसे कोनो पर अ, कोनो प्रकार के दिक्कत ना होला दोनों समुदाय में?
हाँ हाँ कौनो दिक्कत ना होला महाराज।
अच्छा। आ ई झंडा लागल बा ऐसे अ, रउरा खुशी होता कि ना कि दोनों अ, दोनों जाति दोनों समुदाय के लोग अ, एक ही मंदिर में आके पूजा करता।
हाँ हम तो अब मुसलमानो भाई के लगल बा हिंदुओ भाई के लगल बा तो किहाँ कहल जाए कि उनका खराब बा निमन बा एके हिसाब रखल बा।
हाँ। हाँ। ऐसा भाईचारा में बहुत खुश बानी नु रउरा।
सबे खुश बा।
एजा इ- यहाँ पे देख सकते हैं कि बाबा भी बताएं, यहाँ के कुछ और भी स्थानीय लोग बताएं, और इस मंदिर का काफ़ी लोग यहाँ के प्रशंसा कर रहे हैं। ब- ऐसा बताया जा रहा है कि यहाँ पे पहले झूर पे पूजा किया जाता था, उसके बाद एक व्यक्ति थे जिनका चिमनी चलता था, यहाँ पे मन्नत मांगे, बोले कि मेरा लड़का हो जाएगा तो बाबा का हम मंदिर बनवाएंगे, तो उनका जो मन्नत था पूर्ण हो गया। उसके बाद इस अब्दुल बाबा का मंदिर बनवाए और मंदिर बनवाने से यहाँ के स्थानीय लोगों में काफ़ी खुशी का माहौल है और काफ़ी यहाँ के स्थानीय लोग भी खुश हैं। और यहाँ इसलिए खुश हैं क्योंकि जो भी मन्नत मांगा जाता है वो पूर्ण हो जाता है और भाईचारा भी है दोनों समुदाय में, हिंदू और मुस्लिम में। ऐसा और जगह देखने को नहीं मिलता है, काफ़ी ऐसा कम जगह है जहाँ पे ऐसा मंदिर देखने को मिलता है। यहाँ पे एक छोटे से जिला में, एक छोटे से गांव में, एक कम जगह में यहाँ पे मंदिर बनाया गया है। यहाँ पे बहुत खुशी का बात है और यहाँ पे बहुत दूर दूर से लोग आते हैं पूजा करने। आपसे भी यही रिक्वेस्ट है कि आप भी आइए और इस अब्दुल बाबा के मंदिर में आकर पूजा कीजिए। जो भी मन्नत है मन्नत को मांगिएगा, यहाँ पे पूर्ण हो जाएगा आपका मन्नत। और इस मंदिर को दिखाने का मेरा मेन मकसद यही था कि यहाँ पे दोनों समुदाय में किसी भी प्रकार का भेदभाव यहाँ पे नहीं किया जाता है। दोनों समुदाय के लोग एक ही मंदिर में आकर पूजा अर्चना करते हैं। और बाबा से एक बात और हम जानना चाहेंगे, जो मुस्लिम समुदाय के लोग होते हैं यहाँ पे आके नमाज भी पढ़ते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, और हिंदू समुदाय के लोग आके फूल फूल भी चढ़ाते हैं।
हाँ नमाज़ हाँ बराबर होते हैं। हाँ हाँ सुख सोमवार को चढ़ता है हिंदू में और लोग सुख को सुखा कर नमाज़ वमाज़ पढ़ते हैं।
अच्छा, चलिए, तो देख सकते हैं कि बाबा इसका काफ़ी प्रशंसा किए और बहुत खुशी हो रहा है यहाँ पे कि दोनों समुदाय में काफ़ी भाईचारा है और यहाँ पे एकता का प्रतीक देखा जा रहा है। ऐसा बहुत ही कम जगह देखने को मिलता है और यहाँ पे आप भी आइए और बाबा का दर्शन कीजिए, बहुत ही अच्छा लगेगा। इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।